Hi welcome to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं Rational numbers exercise 1A और class 8th का R S Aggrawal. तो क्वेश्चन नंबर 1 क्या कर रहा है, ध्यान से देखिएगा। Express minus three by five as a rational number with denominator twenty, minus thirty, thirty five, minus forty. तो देखिए किसी भी नंबर को हम यदि एक्सप्रेस करना है एज ए Rational number और किसी दूसरे फॉर्म में डिनोमिनेटर कुछ और होना चाहिए, तो क्या करना होगा, डिनोमिनेटर को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन डिनोमिनेटर चेंज करेंगे तो हम न्यूमरेटर को भी चेंज करेंगे। जैसे पहला हम करते हैं, ध्यान दीजिएगा, पहला क्या रहा है, माइनस थ्री बाई फाइव है आपका Rational number, ये दिया हुआ है। इसको चेंज करना है ऐसे Rational number में जिसका डिनोमिनेटर हो जाए ट्वेंटी, जिसका डिनोमिनेटर कितना हो जाए, ट्वेंटी हो जाए। तो माइनस थ्री बाई फाइव में क्या करें कि इसका डिनोमिनेटर जो है ट्वेंटी हो जाए, तो फाइव में कुछ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है कि नहीं। बिना मल्टीप्लाई किए ये ट्वेंटी हो नहीं पाएगा। तो हम यदि फाइव मल्टीप्लाई कर दें फोर से तो ट्वेंटी हो जाएगा बिल्कुल। तो हमें न्यूमरेटर में भी करना पड़ेगा ताकि बैलेंस बना रहे, क्योंकि फोर फोर कैंसिल होगा फिर सेम आ जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा माइनस। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री में फोर से, तो माइनस थ्री में माइनस साइन है और फोर में प्लस साइन है, तो माइनस प्लस कितना होता है, माइनस होता है, और फोर थ्री जा ट्वेल्व, ओके, होल अपान फाइव फोर जा कितना होता है, ट्वेंटी। तो अब ये जो Rational number आया ना, ये इसका देखिए डिनोमिनेटर क्या है, ट्वेंटी है। तो हमने इसी Rational number को कन्वर्ट कर दिया ऐसे Rational number में जिसका डिनोमिनेटर कितना है, ट्वेंटी है। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड में क्या करना है, माइनस थर्टी लाना है, तो माइनस थ्री बाई फाइव फिर से लिखिए, इक्वल टू ये हो जाएगा माइनस थ्री बाई फाइव। अब फाइव में किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि माइनस थर्टी आ जाए, तो फाइव में यदि मल्टीप्लाई करेंगे हम माइनस सिक्स से, है कि नहीं, तो आ जाएगा माइनस थर्टी। तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऊपर भी, न्यूमरेटर में भी माइनस सिक्स से। तो अब देखिए, अब ऊपर न्यूमरेटर में माइनस सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, देखिए माइनस यहाँ भी है और माइनस यहाँ भी है, दोनों माइनस माइनस मल्टीप्लाई होगा तो कितना होगा, प्लस हो जाएगा, और सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा, एट्टीन हो जाएगा, तो प्लस में एटीन हो जाएगा, अपान फाइव सिक्स जा माइनस थर्टी, तो ये माइनस में थर्टी आएगा। ओके, तो हमने कन्वर्ट कर लिया। अब आते हैं सेकेंड, थर्ड। थर्ड में क्या कर रहा है, थर्टी फाइव लाना है, तो माइनस थ्री बाई फाइव को कन्वर्ट करके डिनोमिनेटर चेंज करना है थर्टी फाइव, तो लिख दीजिए इसको माइनस थ्री बाई फाइव। और फाइव में किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि ये जो फाइव है वो कन्वर्ट हो जाए थर्टी फाइव में, तो फाइव सेवन जो होता है थर्टी फाइव, है कि नहीं, बस मल्टीप्लाई कर देंगे। लेकिन जो हम डिनोमिनेटर में करेंगे जिस नंबर से मल्टीप्लाई, उसी नंबर उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में भी, तो हम सात से कर देंगे ऊपर भी, तो ये हो जाएगा minus three into seven means minus twenty one upon five seven जा थर्टी फाइव। ओके, तो ये हमारा हो गया थर्ड। अब आते हैं फोर्थ।
फोर्थ में क्या करना है, माइनस फोर्टी लाना है, तो माइनस थ्री बाई फाइव ऐसे लिख दीजिए। अब इसमें जो है माइनस थ्री बाई फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर में किस नंबर से मल्टीप्लाई करें बताइए कि ये कन्वर्ट हो जाए माइनस फोर्टी में, तो हम माइनस एट से करेंगे तो हो जाएगा। बस हमें टेबल पढ़ना है, ओके। तो एट फाइव का टेबल पढ़ेंगे एट बार तो आ जाएगा, लेकिन माइनस एट से करना पड़ेगा क्योंकि माइनस लाना है, तो हमें न्यूमरेटर में भी करना पड़ेगा माइनस एट से। अब देखिए ऊपर यदि माइनस एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा प्लस एट थ्री जा twenty four, twenty four upon minus forty. Great, आपको समझ में आ गया होगा, यदि नहीं आया तो कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, आगे चलते हैं। ओके, तो आपका सेकंड क्वेश्चन कर रहा है क्या, express express minus forty two upon ninety eight as a rational number with denominator seven. तो हमें क्या करना है, minus forty two upon ninety eight को चेंज करना है ऐसे Rational number में जिसका डिनोमिनेटर कितना हो जाए, सेवन हो जाए, मतलब नाइन्टी एट को हमें सेवन लाना है। तो ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे सोल्यूशन। तो ये minus forty two upon ninety eight है। देखिए यहाँ पे आपको सॉल्व करने के लिए आपको नाइन्टी एट में कुछ डिवाइड करना पड़ेगा, तो नाइन्टी एट में किस नंबर से डिवाइड करें कि सेवन आ जाए, ठीक है। तो देखिए अब आपको पता नहीं चल पाएगा, तो क्या करिए नाइन्टी एट में पहले आप क्या करिए सेवन से डिवाइड कर दीजिए और देखिए कि किस नंबर से आ रहा था, आ रहा है, कौन सा नंबर आ रहा है। ओके, सेवन वन जा सेवन एक बार जाएगा, कितना बचेगा दो, ट्वेंटी एट, सेवन टू जा सेवन, सॉरी सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो मतलब कि फोर्टीन आ रहा है। तो हम यदि फोर्टीन से डिवाइड करेंगे नाइन्टी एट में तो सेवन आ जाएगा। तो हम सीधे क्या करेंगे, इतना equal to minus forty two upon ninety eight में डिवाइड करेंगे, नाइन्टी एट को डिवाइड करेंगे फोर्टीन से ताकि आ जाए सेवन। तो यदि हम नीचे डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर भी न्यूमरेटर में भी डिवाइड करना पड़ेगा, ये ध्यान रहे। तो यदि ऊपर से फोर्टीन से करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर्टीन थ्री जा होता है फोर्टी टू, तो माइनस थ्री हो जाएगा केवल, अपान नाइन्टी एट में यदि फोर्टीन से डिवाइड करेंगे तो फोर्टीन से कितनी बार जाएगा, सेवन बार जाएगा बिल्कुल, तो माइनस थ्री बाई सेवन। अब हमने ये Rational number में कन्वर्ट कर दिया है जिसका डिनोमिनेटर क्या है, सेवन है, तो यही आपका आंसर है। ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कर रहा है, express minus forty eight upon sixty as a rational number with denominator five. हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर को फाइव लाना है। तो बहुत सिंपल है, सॉल्व करते हैं। तो सोल्यूशन देखिए, पहले लिख लीजिए आप minus forty eight upon sixty. अब देखना है कि हमें क्या करना है, सिक्सटी को कन्वर्ट करना है फाइव में, डिनोमिनेटर जो है फाइव हो जाना चाहिए, मतलब सिक्सटी जो है फाइव हो जाना चाहिए। तो हमें ये सोचना है कि सिक्सटी में किस नंबर से डिवाइड करें कि फाइव हो जाए। तो ये पता करने के लिए पहले हम सिक्सटी में फाइव से डिवाइड कर देंगे।
तो फाइव वन जा फाइव, कितना बचा वन टेन, फाइव टू जा टेन, हमारे क्या आ रहा है ट्वेल्व आ रहा है। तो ट्वेल्व वो नंबर है जिसको, जिससे हम यदि सिक्सटी में डिवाइड करें तो फाइव आएगा। तो हम क्या करेंगे सिंपल यहाँ पे minus forty eight upon sixty, इसमें सिक्सटी में डिवाइड कर देंगे किससे, ट्वेल्व से, और फोर्टी एट में भी डिवाइड कर देंगे ट्वेल्व से। तो ये जो ट्वेल्व जो नंबर है ना वो प्राप्त हुआ कैसे, फाइव से डिवाइड करने के बाद। तो ये ध्यान रहे, ऐसे करना है। आगे बढ़ते हैं, तो यदि हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे फोर्टी एट में तो ट्वेल्व का टेबल पढ़िए, फोर टाइम्स में आ जाएगा, तो माइनस फोर हो जाएगा आपका डिवाइड करने पे, और नीचे कितना हो जाएगा सिक्सटी अपान ट्वेल्व, तो ये कटेगा तो कितना हो जाएगा फाइव टाइम्स में चला जाएगा। तो अब ये हो गया ऐसा Rational number जिसका डिनोमिनेटर क्या है, फाइव है। यही आपका आंसर है। ओके, तो करते हैं फोर्थ। फोर्थ क्वेश्चन कर रहा है क्या, express each of the following rational numbers in standard form. तो पहले समझते हैं कि व्हाट इज स्टैंडर्ड फॉर्म. तो स्टैंडर्ड फॉर्म वो होता है फॉर्म जिसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कोई भी, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट होता है। जैसे यहाँ पर मैं आपको सॉल्व करके ही बता देता हूँ, सॉल्यूशन करेंगे यहाँ पे, तो ध्यान दीजिए पहले वाले का यहाँ पे है माइनस ट्वेल्व अपान थर्टी। तो आपको देखना पड़ेगा कि माइनस ट्वेल्व में और थर्टी में जितने भी कॉमन फैक्टर्स हैं उन सबको कैंसिल आउट कर देना है, और जो बचेगा फाइनली रिड्यूस्ड फॉर्म उसी को बोलेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म। जैसे थर्टी में कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो ट्वेल्व में कॉमन है, जैसे मैं यहाँ पे यदि हम टू से डिवाइड करें या डायरेक्ट हम कर देते हैं सिक्स से, तो सिक्स फाइव जा कितना होता है थर्टी होता है, और सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है। देखिए सिक्स ऐसा फैक्टर था जो इन दोनों में था, तो हमने उस सिक्स को कैंसिल आउट कर दिया तो मिल गया हमें माइनस टू अपान फाइव। तो ये हो गया माइनस टू अपान फाइव। तो माइनस टू अपान फाइव क्या है, this is standard form, standard form. Okay, तो ये हो गया आपका माइनस टू फाइव सोल्यूशन पहले का। दूसरा देखिए, दूसरा सॉल्व करेंगे माइनस क्या है, minus fourteen upon forty nine है। तो अब देखिए इसमें देखना पड़ेगा कॉमन क्या है, सेवन से यदि डिवाइड करेंगे तो सेवन से करिए तो सेवन टू जा फोर्टीन होता है और सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है। अब ये हो गया है, अब कुछ होगा नहीं, माइनस टू अपान सेवन हो जाएगा। ओके, अब आते हैं थर्ड पे, तो यहाँ पे थर्ड पे कर देते हैं, यहाँ पे हो जाएगा ये, तो ये आपका दिया है twenty four upon minus sixty four. तो क्या करेंगे, कैसे कटाएंगे, तो हम इसको कर देते हैं पहले एट से, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। देखिए आप स्मॉल स्मॉल नंबर से भी कटा सकते हैं, आप टू से भी कटा सकते हैं, पहले टू से कटा करके छोटा कर लीजिए, फिर टू से कटाइए, ऐसे कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट एट से कटा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है इसलिए। ओके, तो एट के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है इसलिए मैंने कटा दिया, और सिक्सटी फोर भी एट के टेबल में आता है इसलिए मैंने कटा दिया। तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, तो अब ये हो जाएगा थ्री अपान माइनस एट। अब ये हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म। ओके, अब फोर्थ में देखते हैं। फोर्थ आपका है minus thirty six upon sixty three. देखिए minus sixty three minus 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 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा पहले ही, और थर्टी सिक्स और सिक्सटी थ्री कटना है तो क्या करिए, नाइन से कटाइए इसको, नाइन से कट, नाइन का टेबल पढ़ेंगे तो कितनी बार में आएगा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, हो गया ये फोर अपान सेवन। तो आपको क्या करना है, बस जो कॉमन फैक्टर्स हैं वही कैंसिल आउट करना था इसमें। ओके, आगे बढ़ते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है, क्या कह रहा है कि which of the two which of the two rational numbers is greater in the given pair. तो इन दोनों पेयर्स में जो है कौन सा ग्रेटर है रेशनल नंबर। तो जब भी ग्रेटर रेशनल नंबर पता करना होता है तो हमारा मेथड इस तरीके से कुछ होता है। पहला पहला ही तरीका ये हो, पहले पहले आपको पहला स्टेप ये है कि डिनोमिनेटर्स को सेम कर लो। डिनोमिनेटर्स को सेम करके बस न्यूमरेटर को देख लो कौन बड़ा है, तो न्यूमरेटर में अब जो बड़ा होगा वही बड़ा होगा रेशनल नंबर। ओके, जैसे हम यहाँ पे भी करते हैं, जैसे कि आपका पहला है थ्री बाई एट और जीरो। अब देखना है कि इसमें से कौन बड़ा है, तो जीरो को लिख सकते हैं जीरो पॉइंट वन। तो देखिए इसके जो डिनोमिनेटर्स हैं, मतलब एट है और इसमें वन है, तो दोनों जो है बराबर नहीं है। जब दोनों बराबर नहीं है तो क्या करेंगे, पहले बराबर कर लेंगे। तो इम्प्लाइज हम यहाँ पे कर सकते हैं, दोनों का एलसीएम ले लेंगे और दोनों का एलसीएम क्या होगा, एट होगा, है कि नहीं। जब एट हो गया एलसीएम तो एट से डिवाइड करेंगे, यदि इस एट से इसमें डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, एट से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन जो आएगा उससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री में, तो थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वन जा थ्री ही आएगा, तो यहाँ रख दीजिए कामा। वन में डिवाइड, वन से डिवाइड करेंगे फिर से इसमें एट में जो आएगा जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एट जा एट ही आएगा, एट से जीरो मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा। अब यहाँ पर हो गया हमारा सेम डिनोमिनेटर्स, मतलब कि इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से, इसको लिख सकते हैं थ्री अपान एट या माने कि और जीरो अपान एट। अब ये सेम हो चुका है, हमने क्या किया है, डिनोमिनेटर्स को सेम कर दिया। जब हमने डिनोमिनेटर्स को सेम कर दिया उसके बाद देखना है कि न्यूमरेटर में कौन बड़ा है। ये बताइए थ्री बड़ा है या जीरो बड़ा है, तो थ्री बड़ा है, इसलिए थ्री बाई एट बड़ा होगा जीरो बाई एट से। It implies three by eight is greater than zero by eight.
ओके, अब आते हैं सेकेंड पे देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन जो है वो कह रहा है minus two by nine, minus two by nine R zero, R zero, zero upon one कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे फिर से हमें डिनोमिनेटर को सेम करना है, तो बहुत सिंपल है, हम ले लेते हैं एलसीएम। केवल हम एलसीएम लेंगे तो हमारा डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो इम्प्लाइज यहाँ पे एलसीएम क्या आएगा, नाइन और वन का नाइन ही आएगा। तो नाइन से डिवाइड करेंगे नाइन में तो कितना आएगा, वन आएगा, है कि नहीं। इससे डिवाइड करिए इसमें तो वन आएगा, और उस वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए टू में, माइनस टू में, तो कितना आएगा, माइनस टू ही रह जाएगा। और वन से डिवाइड करिए फिर से नाइन में तो नाइन ही आएगा, और नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए जीरो में तो जीरो ही आएगा, मतलब यहाँ जीरो देंगे। तो अब बताइए माइनस टू बड़ा है या फिर जीरो बड़ा है, तो माइनस जीरो बड़ा है। ओके, यहाँ पे सीधे लग रहा है जीरो बड़ा है, क्योंकि निगेटिव नंबर कभी भी जीरो से बड़ा नहीं होता, क्योंकि आप Rational नंबर में देखे होंगे Rational numbers में जीरो बीच में होता है और जीरो के लेफ्ट में होते हैं सारे निगेटिव नंबर, जैसे minus one, minus two, minus three ऐसे करके होता है। और जितने भी Positive rationals होते हैं वो उसके आगे होते हैं जीरो के, वन टू थ्री। लेकिन आपको ये भी पता होगा कि जीरो के जितने भी राइट साइड में नंबर्स हैं इधर, वो सारे के सारे ग्रेटर होते हैं जीरो से, और जीरो के जो लेफ्ट साइड में हैं वो सारे के सारे छोटे होते हैं जीरो से। तो इसीलिए यहाँ पर क्या हो गया, माइनस टू जो है छोटा हो गया जीरो से, और इसलिए जीरो जो है बड़ा होगा माइनस टू बाई नाइन से। इट इम्प्लाइज हम लिख सकते हैं कि माइनस टू बाई नाइन जो है छोटा होगा जीरो से। ओके, अब आते हैं थर्ड। थर्ड क्वेश्चन क्या था, थर्ड क्वेश्चन है minus three by four R one by four. Okay, तो लिख देते हैं एक बार और, minus three by four R one by four. अब देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, तो बस आपको देखना है कि न्यूमरेटर क्या है। तो न्यूमरेटर में माइनस थ्री है और वन है, तो ये बताइए माइनस थ्री बड़ा होगा या वन बड़ा होगा, तो हमेशा निगेटिव नंबर छोटा होता है, तो वन बड़ा होगा माइनस थ्री से, इसलिए माइनस थ्री बाई फोर जो है छोटा होगा वन बाई फोर से। ओके, पॉजिटिव नंबर हमेशा बड़ा होता है तो वन बड़ा होगा, तो ये तो डायरेक्ट हो गया क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर सेम दिया था। अब आते हैं फोर्थ पे। फोर्थ क्वेश्चन क्या था, फोर्थ क्वेश्चन है माइनस फाइव बाई सेवन और minus four by seven, minus five by seven, minus five by seven R minus four by seven. अब देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर यहाँ भी सेम दिया हुआ है, जब डिनोमिनेटर सेम दिया हुआ है तो बस हम कंपेरिजन करेंगे इसके न्यूमरेटर्स में। तो न्यूमरेटर क्या है, माइनस फाइव है, माइनस फोर है, तो माइनस फाइव में और माइनस फोर में कौन बड़ा है, तो देखिए यहाँ पर निगेटिव नंबर्स हैं, तो आपको ध्यान से जानना होगा। यहाँ पर समझिए, जहाँ पर मैंने ये ड्रा किया था नंबर लाइन, नंबर लाइन पे ध्यान दीजिएगा, नंबर लाइन पे माइनस थ्री यहाँ पर है और माइनस फोर यदि हम ड्रा करें तो माइनस फोर यहाँ पे आएगा और माइनस फाइव जो है इसके पहले आएगा। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए जितने भी नंबर, जो भी नंबर राइट साइड में होता है वो बड़ा होता है, तो माइनस फोर जो है माइनस फाइव के राइट साइड में है, इधर है, राइट साइड में है, इसलिए माइनस फोर क्या होगा, बड़ा होगा माइनस फाइव से। तो यहाँ पर भी वही बात है, माइनस फाइव और माइनस फोर में कंपेरिजन करना है तो माइनस फोर जो है बड़ा होगा माइनस फाइव से, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम है इसलिए हम डायरेक्ट कर देंगे कि माइनस फाइव बाई सेवन जो है वो छोटा है माइनस फोर बाई सेवन से। बहुत सिंपल। आते हैं पाँचवें पे। पांचवा क्वेश्चन जो है फिफ्थ है two by three or three by four, two by three or three by four. Okay, तो अब यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, इसके लिए एलसीएम लेना पड़ेगा। तो इट इम्प्लाइज यहाँ पे ले लेते हैं एलसीएम, तो थ्री और फोर का होता है कितना, ट्वेल्व होता है एलसीएम। थ्री से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व में, जो आएगा उससे मल्टीप्लाई कर देंगे टू में, तो थ्री से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व में तो कितना आएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर आएगा, फोर से टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर टू जा एट आ जाएगा, एट लिख देंगे यहाँ पे। उसके बाद फोर से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व में तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री आएगा, और थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री में, न्यूमरेटर में थ्री में, तो थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। अब जो है हमारा जो डिनोमिनेटर्स हैं वो सेम हो गए हैं, तो हम इस बात को हम ऐसा लिख सकते हैं, इस बात को हम ऐसा लिख सकते हैं कि eight by twelve or nine by twelve. मतलब अब हमें कंपेरिजन करना है कि eight by twelve, eight by twelve में और नाइन बाई ट्वेल्व में, तो इन दोनों में बताइए कौन बड़ा है। तो अब आपके डिनोमिनेटर सेम हो चुके हैं, अब हमें क्या करना है, बस चेक करना है कि न्यूमरेटर दोनों में कौन बड़ा है। तो न्यूमरेटर बिल्कुल पत, पता है कि नाइन बड़ा होगा, इसलिए it implies it implies eight by twelve is less than nine by twelve. इसका मतलब कि एट बाई ट्वेल्व कहाँ से आया था, एट बाई ट्वेल्व जो है टू बाई थ्री का कंसेप्ट था, तो टू बाई थ्री यहाँ रहेगा is less than three by four. Okay, समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ सिक्स्थ पे आते हैं। जो सिक्स है वो क्या कर रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका six minus one by two और minus one, minus one by two और माइनस वन। तो इसमें भी ध्यान दीजिएगा, इसमें भी हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर सेम करेंगे। तो अब इसमें माइनस वन है तो अपन वन कर लीजिए। अब इसका जो डिनोमिनेटर लेंगे तो क्या आएगा बताइए, माइनस टू और वन का डिनो वो सॉरी एलसीएम क्या होगा, एलसीएम जो है टू ही होगा क्योंकि टू वन जा टू। ओके, अब इस टू से डिवाइड करिए, इस टू में कितना आएगा, वन आएगा, वन से मल्टीप्लाई करिए न्यूमरेटर में वन में तो वन ही आएगा, माइनस वन आ जाएगा यहाँ, कॉमा। अब इस अब इस वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू में और जो आएगा हम लिखेंगे यहाँ पे, तो वन टू जा टू ही आएगा, टू में माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू आएगा। ओके, अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं अब यहाँ से minus one by two R minus two by two. अब देखिए डिनोमीटर हमने सेम कर लिया है, ये टू हमने सेम कर लिया, ये अब हमें देखना है कि न्यूमरेटर में कौन बड़ा है, तो ये बताइए माइनस वन बड़ा है या माइनस टू बड़ा है। तो माइनस वन बड़ा है या माइनस टू बड़ा है ये चेक करने के लिए आप जो है नंबर लाइन चेक कर सकते हैं। तो नंबर लाइन में हम क्या करते हैं, जीरो यहाँ लिखते हैं और माइनस वन यहाँ होता है और माइनस टू यहाँ होता है। तो इस तरह से हम यहाँ देख पा रहे हैं कि माइनस वन जो है राइट साइड में है माइनस टू के, तो जो भी राइट साइड में होता है वही बड़ा होता है। तो माइनस वन जो है बड़ा है माइनस टू से, इसलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि it implies minus one by two जो है बड़ा होगा माइनस टू बाई टू से। इट इम्प्लाइज कि इस, इसका मतलब कि माइनस वन बाई टू जो है बड़ा होगा, माइनस टू बाई टू क्या है, वन, माइनस वन है, तो ये माइनस वन लिख देंगे, तो इसलिए हमारा ये हो जाएगा answer. Okay, thank you for watching. यदि आपको अच्छा लगा और आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट कर दीजिए एक बार, बहुत ही मेरे लिए मेहरबानी होगी। और आपको कोई भी दिक्कत हो रही है, कोई भी परेशानी है, कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है किसी भी तरह का, तो आप बिल्कुल बेझिझक क्वेश्चन पूछिए, मैं बिल्कुल जवाब देने के तैयार हूँ। Okay, thank you so much.